जालावाण में गद्दिन युवक युवराज सिंग को आत्म हत्या के लिए मजबूर करने के मामले में आरोपित कथित तांतरिक कुल्दीव सिंग को कोत वाली पुलिस ने मंगलवार को दोपहर करीब डेड़ बजे गृफतार कर लिया तांतरिक कुल्दीव लिपिष्टिक वाले बाबा के नाम से जाना जाता है कुलिस उपर दिक्षक छगन सिंग राठोर ने बताया कि पुलिस मित धोरलें जांच की है सब भी साक्षे 71 किये हैं इसमें कुल्दीव सिंग द्वारा बच्चों की आंकों पर पट्टी बांद कर कमरे में ले जाकर निर्वस्तर कर अशलील हरकते करने की बाते सामने आई हैं मरतक यूवराज सिंग के साथ भी घटना वाले दिन मार्पिट की गई इससे परिशान होकर शायद उसने मौत को गले लगा लिया साथी कुल्दीव सिंग ने यूवराज से भी यही कहा कि तू कल मरता हो तो आज मर जा इस तरह से सभी के सामने बेईज़त होने से परिशान होकर यूवराज उर्ख बाबु ने आत्मत्या कर लिए आरोपित कुल्दीव सिंगो पुलिस में छेड़ चाड़ और आत्मत्या के लिए उकसाने से अन्ने धाराओं में गरफतार किया है इसमें पीडितों की मेडिकल जाच भी कराए जाएगी सोशल मेडिया पर अशलील संदेश आदी की धाराएं भी जोड़ी जाएगी अभी पुलिस रिमांड लेकर पूश तर्च कर रही है आरोपितों के मॉबाइल को पुलिस खंगा लेगी अभी पुलिस हर पहलू से जाच में चुटी है बताये जाता है कि इस मामले में बूंदी और उज्जैन की बालिकाएं भी शामिल है ज्यादतर प्रीडिक जालावार के है इसमें और भी लोगों के सामने आने की संभाव ना है कथित तोर पर आरोपित द्वारा परताडिस करने पर जालावार निवासी सोन सिंग के पुतर यूवरा सिंग और बाबू ने को घर में ही फासी लगाकर आत्मात्या कर ली थी वहीं मरतक के पिता सोन सिंग ने आरोप लगाया कि वह यूवराज के लिए लड़किया देखने जाते तो कुल्दीब सिंग को पता चलने पर वह लड़कियों के परीजनों को भरमित करता था तो मेरे पुत्र को भी शादी नहीं करने के लिए प्रेडिक करता था पुलिस ने 15 मार्थ को आत्मात्या के लिए उक्साने के मामले में पांच लोगों के खिलाफ मामला दर्द गया था फिलाल पुलिस ने आरोपी को ग्रफतार कर लिया है और आगे पूच्टाश की जा रही है